हेलो जी, क्या हाल चाल है? So welcome back to my channel. तो आज मैं आपको thebestofyouinmymind का पार्ट 13 और 14 एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने एक्सप्लेनेशन की ओर। तो एपिसोड 13 की स्टार्ट में हम देखते हैं शू फैंग को, जो अपनी प्रैक्टिस कैंप स्किप करके आता है लिनशी को न्यू ईयर विश करने के लिए। एंड नेक्स्ट डे लिनशी से मिलने आती हैं उसकी मॉम, बट वो उनके लिए दरवाज़ा नहीं खोलती है। तो उसकी मॉम वापस जाने लगती हैं, बट बाहर उनको मिलता है शू फैंग, जो लिनशी के लिए ब्रेकफास्ट लेकर आ रहा होता है। फिर हम लिनशी की मॉम एंड शू फैंग को बातें करते देखते हैं एंड लिनशी की मॉम अपनी मजबूरियाँ गिनवाती हैं और बोलती हैं कि वो लिनशी के डैड के साथ खुश नहीं थी, इसीलिए अपने बच्चों की भलाई के लिए उन्होंने अलग होना सही समझा। बट शू फैंग यहाँ लिनशी की साइड लेता है और बोलता है कि क्या उनको लगता है कि जो फैसला उनके बच्चों को हर्ट करे वो फैसला सही है। बट लिनशी की मॉम कुछ नहीं बोलती और कहती हैं कि लिनशी लकी है कि उसको शू फैंग जैसा दोस्त है एंड वो आगे भी उसका ख्याल रखता रहे और वहाँ से चली जाती हैं। फिर शू फैंग आता है लिनशी के पास, उसको ब्रेकफास्ट देता है और कहीं बाहर चलने को बोलता है। तो नेक्स्ट सीन में हम दोनों को देखते हैं एक बस में एंड लिनशी उससे पूछती है कि अगर सभी ने उसको छोड़ दिया तो क्या शू फैंग तो भी उसको एक्सेप्ट करेगा। तो शू फैंग बोलता है कि हाँ बिल्कुल करेगा, वो किसी चीज़ की गारंटी दे या ना दे बट इस चीज़ की गारंटी ज़रूर दे सकता है कि उसके घर में जो डॉग हाउस है वो लिनशी के लिए रिजर्व कर देगा। तो लिनशी बोलती है कि हाँ वो तो भूल ही गई कि शू फैंग के पेरेंट्स ने कुत्ता पाला है जो कि बहुत ही बैड टेम्पर्ड है। तो वो शू फैंग के पेरेंट्स से बोलेगी कि उस डॉग को घर से निकाल दे क्योंकि वो उसके साथ एडजस्ट करके नहीं रह सकती है। ओवरऑल दोनों एक दूसरे को कुत्ता बोल रहे होते हैं। फिर शू फैंग उसको अपने यहाँ लेकर आता है एंड लिनशी को देखकर शू फैंग की मॉम एकदम खुश हो जाती हैं एंड कहती हैं कि उन्होंने लिनशी को हमेशा अपने घर की बेटी माना है। बट शू फैंग के डैड बोलते हैं कि वो इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड ना हो, थोड़ा धीरे धीरे। बट शू फैंग की मॉम उनको दिखाती हैं एक आंख और बेचारे चुप हो जाते हैं। उसके बाद वो लिनशी से बोलते हैं कि उनको हमेशा से एक बेटी चाहिए थी एंड शू फैंग के डैड फिर से बोलते हैं कि अगर वो काम में बिजी नहीं होती तो उनको आज एक लड़की भी होती। एंड उनकी मॉम वॉज लाइक तू फिर से बोली बेगम। और लिनशी शू फैंग को बोलती है कि लो तुम तो फ्री में पैदा हो गए। वैसे यहाँ पे शू फैंग के डैड एंड मॉम तो पहले से ही लिनशी को अपनी बहू मान चुके होते हैं। फिर लिनशी आती है शू फैंग के रूम में एंड यहाँ वो अपनी एंड शू फैंग की ढेर सारी पिक्स देखती है एंड सोचती है कि वो चाहे शू फैंग को जितना परेशान कर ले बट वो हमेशा उसके साथ रहा है। एंड तभी शू फैंग के मोबाइल पर उसकी मॉम की मैसेज आती है एंड लिनशी जान जाती है कि शू फैंग उसकी मॉम को उसके बारे में अपडेट कर रहा है। एंड तभी रूम में आता है शू फैंग एंड लिनशी उसको थैंक यू बोलती है हमेशा उसका साथ देने के लिए एंड उसका ख्याल रखने के लिए। एंड यहाँ पे शू फैंग लिनशी को अपनी फीलिंग्स बताना चाहता है बट उसकी फूटी किस्मत या हमारी फूटी किस्मत आई डोंट नो, वो बता ही नहीं पाता, उल्टा उसे आइसक्रीम खाने चलने को बोलता है। फिर हम दोनों को देखते हैं आइसक्रीम शॉप में एंड शू फैंग लिनशी से पूछता है कि किसी बेवकूफ़ इंसान से प्यार करना कैसा होता है। तो लिनशी बोलती है कि बड़ा ही पेचीदा सवाल है, इसका आंसर वो नहीं दे सकती है, मगर हाँ वो इंसान भी बेवकूफ़ ही होगा। वैसे इस क्वेश्चन का सही सही आंसर शू फैंग की फ्यूचर गर्लफ्रेंड दे सकती है। मैडम दोनों ही केसेस में आप ही बेवकूफ़ हैं।
नेक्स्ट सीन में लिंशी वापस आती है अपने हॉस्टल न्यू सेमेस्टर में एंड वो श्रिनजी से बोलती है कि उसका मग टूट गया है तो क्या वो उससे एक मग बोरो कर सकती है, बट श्रिनजी मना करती है और बोलती है कि नीयू के पास एक्स्ट्रा मग है तो वो उससे ले ले। How rude. Next day Linshi आती है पेट शॉप पे और देखती है कि उन डॉग्स को अभी तक उनकी ओनर लेकर नहीं गई हैं और शाओवेन बताता है कि उसकी उस ओनर से बात हुई थी एंड उसने बोला है कि वो जल्दी ही उनको लेने आएगी। और तभी एक कस्टमर आता है और लिंशी उसकी हेल्प करती है, उसके डॉग के एज एंड ब्रीड के अकॉर्डिंग उसको आइटम सजेस्ट करती है और वो कस्टमर बताता है कि उसका डॉग अब इस दुनिया में नहीं है एंड उसकी वाइफ अभी हॉस्पिटल में है, एडमिट है और अभी तक उसने अपनी वाइफ को उसके बारे में नहीं बताया है क्योंकि वो अपने डॉग से बहुत अटैच थी और सिर्फ उसको सच्चाई पता ना चले इसीलिए वो डॉग के आइटम्स लेने आया है। बाद में शाओमेन लिंशी से बोलता है कि कई बार लोगों को अपने डियर वंस के लिए झूठ बोलना पड़ता है उनकी भलाई के लिए, बट लिंशी उस कस्टमर की वाइफ की सिचुएशन को खुद से कंपेयर करती है और बोलती है कि जब उस डियर वन को सच्चाई पता चलेगी तो वो हर्ट होगा, तो उससे अच्छा है कि उसे सच्चाई पहले ही बता दी जाए। नेक्स्ट सीन में लिंशी को देखते हैं जो जी जान से पढ़ाई कर रही होती है, जैसा कि जनरली हम लोग एग्जाम के एक रात पहले क्या करते हैं। एंड नीयू उससे पूछती है कि वो इतना पढ़ाई क्यों कर रही है, क्या वो पागल हो गई है, बट लिंशी बोलती है कि उसको अभी बहुत कुछ कवर अप करना है तो उसको पढ़ाई करने दे एंड कहती है कि नेक्स्ट डे वो उसको जल्दी उठा दे क्योंकि मॉर्निंग में ही प्रोफेसर येन की क्लास है और वो उसमें लेट नहीं होना चाहती है। एंड ये सारी बातें शिंजी भी सुन रही होती है। नेक्स्ट डे वो लिंशी का अलार्म बंद कर देती है एंड वहीं नीयू होती है ग्राउंड पे और जब वो लिंशी को कॉल करके जगाने की कोशिश करती है तो शिंजी उसकी कॉल भी कट कर देती है एंड रिसीवर को फ़ोन से हटा कर रख देती है। मुझे समझ नहीं आता कि नीयू ने लिंशी के मोबाइल पे कॉल क्यों नहीं किया। और जब लिंशी उठती है तब तक उसे लेट हो चुका था एंड वो जल्दी जल्दी भागती है क्लास के लिए। एंड नेक्स्ट सीन में वो नीयू से पूछती है कि उसने उसे जगाया क्यों नहीं, बट नीयू बोलती है कि उसने कॉल किया था और किसी ने फर्स्ट कॉल उठाकर कट कर दिया एंड बाद में कॉल उसे लगी नहीं तो उसे लगा कि शायद लिंशी उठ गई होगी। एंड यहाँ दोनों को डाउट होता है शिंजी पे एंड लिंशी बताती है कि उसी ने छुट्टियों से पहले उसका मग भी तोड़ दिया था। और बाद में लिंशी शू फैंग को भी सारी बात बताती है तो वो कहता है कि वो बोल लिंशी कहाँ गई जिसको वो जानता था और बोलता है कि वो जाकर शिंजी से बात करे और अगर किसी तरीके की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है तो उसको दूर करे। और फिर हम दोनों को देखते हैं साइकिल पे जाते हुए एंड बेचारी छोटी सी लिंशी कहाँ शूफैंग को खींच पाती तो वो उसको साइकिल से गिरा देती है। एंड यहाँ पे शूफैंग को ज़्यादा चोट लगी भी नहीं होती है, बट वो ड्रामा करता है कि हाय रे मेरा कंधा कहीं टूट तो नहीं गया, और लिंशी को उसे हॉस्पिटल ले जाने को बोलता है। और फिर दोनों आते हैं उसी हॉस्पिटल में जहाँ पे लिंशी की मॉम भी डॉक्टर हैं एंड डॉक्टर शूफैंग का चेकअप करते हैं एंड बोलते हैं कि उसको कोई खास चोट तो नहीं लगी, बट शूफैंग बोलता है कि ऐसे कैसे खास चोट नहीं लगी, वो दर्द से मरे जा रहा है, तो इसीलिए डॉक्टर उसके कंधों पे x ray, Y ray, gamma ray, theta ray, जितने भी तरीके के रेज हैं, E C G, P C G, blood culture, जो भी ऑर्गन के लिए जो भी टेस्ट बने हैं वो सारे टेस्ट उसके कंधों पे परफॉर्म कर दें। तो डॉक्टर बोलते हैं कि हाँ ठीक है, लेकिन उसके लिए उसको इंजेक्शन लेना पड़ेगा, जिसके बाद शू फैंग का दर्द अपने आप जादुई रूप से ठीक हो जाता है। और तभी शू फैंग को कॉल आती है कोच की, जो शू फैंग पे चिल्लाते हैं एंड बोलते हैं कि वो ऐसी लापरवाही कैसे कर सकता है, और डॉक्टर से बात करते हैं एंड डॉक्टर बोलते हैं कि कोच साहब आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बस बच्चे को सात आठ फिजियोथेरेपी के सेशंस करने होंगे, उसके बाद बच्चा ठीक हो जाएगा।
और तभी वहाँ आती है लिंशी की मॉम एंड हमें पता चलता है कि शू फेंग ने ये सारा ड्रामा सिर्फ इसलिए किया है ताकि वो लिंशी को उसकी मॉम से मिला सके। फिर वापस जाते टाइम लिंशी से मिलती हैं उसकी मॉम, जो बोलती हैं कि उनको लिंशी से बात करनी है, उसको लंच कराना है। तो शू फेंग झट से बोलता है कि हाँ हाँ लिंशी बिल्कुल फ्री है, वो उनके साथ जा सकती है। एंड लिंशी की मॉम नीचे उनका वेट करने को बोलती हैं। फिर शू फेंग लिंशी से बोलता है कि वो अपनी मॉम को अवॉइड ना करे, वो उनको माफ़ करती है कि नहीं करती है ये उसके ऊपर है, बट एटलीस्ट उसको जो अपनी मॉम से कहना है वो कह दे। फिर हम देखते हैं कि लिंशी के पास आती हैं उसकी मॉम एंड नेक्स्ट सीन में हम दोनों को देखते हैं एक रेस्टोरेंट में एंड ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है। एपिसोड 14 की स्टार्ट में लिंशी अपनी मॉम के साथ होती है रेस्टोरेंट में और उसकी मॉम बोलती हैं कि उनको पता है कि लिंशी उन्हें ब्लेम करती है उसे छोड़ने के लिए, बट कई बार आपको अपनी ड्रीम्स के लिए सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं। बट लिंशी बोलती है कि उन्होंने अपनी ड्रीम के लिए अपने बच्चों को ही सेक्रीफाइस कर दिया और वहाँ से चली जाती है। और वापस अपने रूम पे आके वो सारी बात शू फेंग को बताती है और कहती है कि उसने अपनी मॉम को जो कहना था वो कह दिया। एंड तभी उसकी नज़र पड़ती है शिनजी के दो मग पे और वो शू फेंग से पूछती है कि उसका फेवरेट कलर कौन सा है, तो शू फेंग वाइट बताता है, जिसके बाद लिंशी शिनजी के वाइट मग को तोड़ देती है और शू फेंग उसे पूछता है कि वो क्या कर रही है, तो लिंशी बोलती है कि वो वही कर रही है जो उसने उसको सजेस्ट किया है कि अपनी भावनाओं को व्यक्त करो। और शू फेंग बोलता है कि उसे मिलने आ रहा है, जिसके बाद लिंशी भागते हुए आती है हॉस्टल के बाहर और शू फेंग को बोलती है कि उन दोनों को अभी इसी वक्त भागना होगा, इससे पहले कि इंटरपोल उनको पकड़ ले, क्योंकि उसने एक सिरेमिक मग तोड़ा है। सिरेमिक मग को हल्के में मत लीजिए प्लीज़। फिर दोनों आते हैं एक शॉप में और लिंशी लेती है दो मग, जिसमें से एक शू फेंग अपने पास रख लेता है। और जब लिंशी रूम पे वापस आती है तो वहाँ पे महापंचायत बैठी होती है सभी रूमीज़ की एंड शिनजी बोलती है कि किसी ने उसका मग तोड़ दिया और सभी को डाउट होता है लिंशी पे। और लिंशी बोलती है कि उसी ने उसका मग तोड़ा है क्योंकि कुछ दिनों पहले उसका मग भी किसी ने तोड़ दिया था, तो शिनजी को पता होगा कि वो इंसान कौन है। पर शिनजी बोलती है कि उसने लिंशी का मग नहीं तोड़ा और दोनों के बीच में तोड़ा फोड़ी वाली लड़ाई चलती रहती है। एंड लिंशी बोलती है कि शिनजी ने उसका मग तोड़ा एंड उसने उसका मग तोड़ दिया, अब हिसाब बराबर, एंड वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट डे लिंशी आती है पेट शॉप पे और उन डॉग्स के ओनर से बात करती है, तो वो ओनर बताती है कि वो भी अपने बुक पे काम कर रही है, बट वो जल्दी ही अपने डॉग्स को लेने आएगी। और कुछ दिनों बाद वो अपने डॉग्स को लेने आ जाती है एंड लिंशी एंड शाओ वैन को थैंक यू बोलती है उनका ख्याल रखने के लिए। नेक्स्ट सीन में लिंशी होती है आर्चरी टीम के चेंजिंग रूम में एंड शू फैंग उससे पूछता है कि वो वहाँ क्या कर रही है, तो लिंशी बताती है कि वो सोच रही है वापस से टीम को ज्वाइन करने का। एंड शू फैंग उससे बात करते करते एकदम उसके क्लोज चला जाता है, तो लिंशी घबरा के वहाँ से भाग जाती है और शू फैंग बस इतने में ही खुश हो जाता है। वाह रे खुशी। इधर जियांग होता है कॉलेज बिल्डिंग के रूफ पे और नीयू को भी कॉल करके वो वहीं बुलाता है, बट तभी फू क्वान नीचे से उसको देख लेता है एंड उसको लगता है कि जियांग सुसाइड करने जा रहा है, तो वो सभी को कॉल करके वहाँ पे बुला लेता है। एंड थोड़ी देर बाद कोच शू फैंग लिनशी एंड सभी वहाँ पे आ जाते हैं एंड जियांग को नीचे आने को बोलते हैं, बट जियांग को उनकी बातें समझ में नहीं आती है एंड मुझे समझ नहीं आता कि कोई छत पे क्यों नहीं जाता या उसको कॉल क्यों नहीं करता। और तभी नीयू आ जाती है छत पे और जियांग से पूछती है कि वो मरना क्यों चाहता है, बट जियांग बोलता है कि मरे उसके दुश्मन, वो कहाँ मरने जा रहा है, वो तो यहाँ पे अपने रुपंजल से मिलने आया था, उसको अपनी फीलिंग्स बताने आया था। और फिर नीयू को देता है एक लॉकेट एंड उसको प्रपोज करता है एंड नीयू उसे एक्सेप्ट कर लेती है। हाँ, व्हाट ए ड्रामा।
बाद में हम देखते हैं लिंशी को जो भागते हुए आती है शू फैंग के पास, जो उसको देता है बुके एंड अपनी फीलिंग्स कन्फेस करता है। और जैसे ही लिंशी को किस करने वाला होता है, लिंशी दहाड़ मारकर उठती है। ये सारा कुछ वो सपने में देख रही होती है। हमारा हीरो अपने पप्पा आई मीन जियांग की तरह इतना डेयरिंग नहीं है। और बाद में लिंशी नीयू को अपने सपने वाली सारी बात बताती है तो नीयू बोलती है कि वो शूफेंग को लाइक करती है, तभी उसको ऐसे सपने आ रहे हैं। एंड लिंशी सोचती है कि अगर वो शूफेंग को लाइक करती है तो क्या शूफेंग भी उसको लाइक करता है। और तभी उसे कॉल आती है शाओ वैन की, जो उसको जल्दी से बुलाता है क्योंकि एक डॉग कहीं भाग गया था। तो नेक्स्ट सीन में लिंशी आती है शाओ वैन के पास और फिर दोनों मिलकर उस डॉग को ढूंढते हैं। एंड कुछ देर बाद शाओ वैन को वो डॉग मिल जाता है। एंड वापस जाते टाइम शाओ वैन लिंशी को बताता है कि वो उसे लाइक करता है, बट लिंशी बोलती है कि वो एक अच्छा इंसान है, बट वो उसको लाइक नहीं करती है, वो किसी और को लाइक करती है। तो शाओ वैन उससे पूछता है कि क्या वो शू फैंग को लाइक करती है और बोलता है कि चाहे वो जिसको भी लाइक करे बट वो लोग हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे। नेक्स्ट सीन में लिंशी अपने भाई को मैसेज करके पूछती है कि उसको शू फैंग कैसा लगता है, तो उसका भाई बोलता है कि शू फैंग एक खड़ूस इंसान है जिसके चेहरे पे हमेशा बारह बजे होते हैं। और लिंशी से पूछता है कि वो अचानक से शू फैंग के बारे में क्यों पूछ रहे, क्या उसको उससे प्यार हो गया है, और बोलता है कि जो इतने सालों में नहीं हुआ वो अभी भी नहीं हो सकता। तो लिंशी अपनी फीलिंग्स को गलत ना समझे, उसको कोई प्यार व्यार नहीं हुआ है और उसके यूनिवर्सिटी में और भी हैंडसम हैंडसम से लड़के हैं तो वो उनमें से किसी को चुन ले और आज से वो उसके ऊपर नजर भी रखेगा। बट लिंशी तो लग जाती है प्लानिंग्स बनाने में कि वो शू फैंग को कैसे कोट करेगी और इसके लिए वो नेट पे आइडियाज़ भी ढूंढने लग जाती है। और तभी उसके पास आती है शिनजी, जो देती है उसे एक मग और सॉरी बोलती है उसका मग तोड़ने के लिए। बट लिंशी वो मग एक्सेप्ट नहीं करती है और बोलती है कि उसने उसका मग तोड़ के हिसाब बराबर कर लिया है। तो शिनजी पूछती है कि क्या लिंशी ने उसको माफ़ कर दिया, तो लिंशी बोलती है कि हाँ बिल्कुल, लेकिन उसको उसे मेकअप करना सिखाना होगा। एंड इसके साथ इन दोनों की दोस्ती फिर से चालू हो जाती है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो एपिसोड थर्टीन एंड फोर्टीन की एक्सप्लेनेशन यहीं पे होती है खत्म। आपको एक्सप्लेनेशन कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और मुझे इनकरेज करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए। सायोनारा।